नमस्कार हमारे खाऊ दोस्तों। Ambala जैसे सुंदर शहर को छोड़ने का मन तो नहीं कर रहा, पर क्या करें, सफ़र जो जारी रखना है और भी बहुत कुछ खाना है और बहुत कुछ देखना है और आपको भी खिलाना है और दिखाना है। तो आज हम चल पड़े Ambala की गर्मी से दूर Shimla की पहाड़ियों में। तो चलते चलते रास्ते में गर्मी तो पड़ ही रही है और जब गर्मी लगती है तो प्यास भी लगती है और जब प्यास लगे और बंटा नज़र आ जाए तो गाड़ी अपने आप वहीं रुक जाती है। जी हाँ, नॉर्थ India में दिल्ली में बहुत फेमस है बंटे वाली बोतल और हमारी बचपन की बहुत सारी यादें जुड़ी हैं इस बंटे वाली बोतल से। जब भी हम दिल्ली जाया करते थे बचपन में तो बंटे वाली बोतल ज़रूर पिया करते थे। जी हाँ, भाग भाग के जाते थे पैसे लेके अपनी अपनी छोटी सी शॉर्ट्स पहनकर और ले आते थे बंटे वाली बोतल। ये बना रहे हैं भैया जी, देखिए बंटे वाली बोतल का शरबत, नींबू गया खूब सारा, काला नमक और ये आए चीफ गेस्ट बंटा। बंटा गया अंदर, सोडा आया बाहर, सीधा गया जग में। और अब डालेंगे कोई स्वीट सिरप है शायद, जी हाँ मिठास के लिए। तो खट्टा नींबू, नमकीन काला नमक और ठंडी बर्फ और ऊपर से सोडा, ये बन गया हमारी बंटी वाली बोतल का शरबत। प्यास बहुत लगी है, भैया जी ने हमारी प्यासी आंखें देख ली हैं और सोच रहे हैं भैया जल्दी जल्दी इन्हें पिलाओ बंटे वाला शरबत। तो ये जग से ग्लास में गया सीधा शरबत, ठंडी ठंडी बर्फ पड़ी हुई है बहुत सारी, देख के ही प्यास बढ़ रही है। ग्लास आया हमारी तरफ और ये ग्लास उठाकर हमने चखा बंटे वाला शरबत। आहा, ठंडा ठंडा, खट्टा खट्टा, मीठा मीठा, बहुत ही मज़ेदार। बचपन की सारी यादें ताज़ा हो गई। लता जी पी रही हैं जल जीरा। जी हाँ, जल जीरा भी बहुत फेमस आइटम है, मसाले से भरा हुआ नींबू, ठंडा ठंडा जल जीरा, ये सब चीज़ें पीकर तो मन तरोताज़ा हो जाता है। और ये ताज़ी ताज़ी सब्जियां देखकर तो हर किसी की आंखें बस रुक जाती हैं। और हमारी डाइटिशियन बीवी भी कुछ कम नहीं, कह रही हैं कि Shimla के पूरे सफ़र के लिए सलाद खरीद लूँगी और ख़ुद भी खाऊंगी और आपको भी खिलाऊंगी। लेकिन खाने में दोस्तों हमने देर नहीं की, गाड़ी में बैठते ही तर निकाली और खाना शुरू। तर पर लगा हुआ मसाला, मुंबई में ककड़ी, नॉर्थ India में तर खा के मौजा ही मौजा। जी हाँ, तो तर खा ली, सलाद ले लिया और चल पड़े हम Shimla की ओर। अब रास्ता थोड़ा दूर है, भूख बहुत लग रही है, तो हमारी गाड़ी रुक गई Dharampur में। जी हाँ, Dharampur एक छोटा सा शहर है जो Ambala और Shimla के बीच में आता है और यहाँ पर है giani da dhaba।
लोग कहते हैं कि भैया अगर शिमला जा रहे हो और अगर भूख लगी हो तो ज्ञानी दे ढाबे में रुक के लंच ज़रूर कीजिए। तो हम भी रुक गए giani da dhaba में। बहुत ही आसानी से मिल जाता है, highway से बिल्कुल लग कर है ये ढाबा। अगर आप जा रहे हो रास्ते में तो आपको लेफ्ट साइड पर दिख ही जाएगा और आपकी गाड़ी रुक जाएगी और आप चलेंगे अंदर। तो हम भी अंदर चलते हैं और देखते हैं कि ज्ञानी का ढाबा हमें क्या-क्या पदार्थ खिलाता है। रसोई तो बहुत बड़ी है, बहुत ही साफ सुथरी है और साथ ही यहाँ के लोग, यहाँ का स्टाफ, यहाँ के मालिक बहुत ही स्वीट हैं, बहुत ही हम्बल हैं, बहुत ही मिलनसार है, बहुत सी प्यारी बातें करते हैं। हमने भी इन सब के साथ बहुत सारी बातें की और बहुत मज़ा लिया और उसके बाद इन सब के साथ खूब सारी तस्वीरें भी खिंचाई। जी हाँ, ये तस्वीरें ही हैं दोस्तों जो हर सफ़र की यादगार बन जाती हैं। बाहर लगा हुआ है तंदूर जिसमें बन रही हैं तंदूरी रोटियां। जी हाँ, आटे की रोटी, मिस्सी की रोटी, और जब ये रोटियां प्लेट में आ जाए ना तो बस भूल जाइए सब कुछ और टूट पड़िए। हम भी हैं खाने को तैयार, बैठ गए और शुरू करते हैं अपना मुख्य कार्य यानी कि खाना। मेनू क्यों देख रहे हो भाई साहब, मेनू तो भरा हुआ है पंजाबी डिशेस के साथ, क्या क्या नहीं है। और हर डिश का नाम पढ़ते ही मुंह में पानी आ जाता है। नाश्ते के आइटम है, लंच के आइटम है, तंदूरी आइटम है, ग्रेवीज हैं। तो हमने भी देर नहीं की, पहला आइटम मंगाया तंदूर से सीधा chicken tikka. जी हाँ, कोयले के तंदूर से निकला हुआ ये सॉफ्ट सॉफ्ट chicken tikka जब आपके मुंह में जाकर घुल जाता है ना तो बस बस आप सारे परेशानियां भूल जाते हैं। और हमारे साथ भी वही हुआ। तो टिक्का हुआ हिट और giani da dhaba ने हमें डिसअपॉइंट नहीं किया अपनी पहली डिश के साथ। टिक्का तो आ गया है प्लेट में, लेकिन साथ वाली हरी हरी चटनी कहाँ है? जी हाँ, अब आएगा ना मज़ा जब हरी चटनी पड़ेगी। लता जी ने नहीं किया इंतज़ार, सीधा टूट पड़ी दाल मखनी और तंदूरी रोटी पर। अब ये तो भैया डेडली कॉम्बिनेशन है ना, खस्ता खस्ता गरम गरम जब तंदूरी रोटी सीधा तंदूर से टेबल पर आए और आपके पास हो दाल मखनी और साथ में हरी मिर्च और जाए मुंह में तो तीन उंगलियां तो उठनी ही चाहिए। जी हाँ, तो दाल हुई हिट। और ये आया हम सबका, आप सबका, बच्चों का favourite item butter chicken, chicken मक्खन वाला मक्खनी ग्रेवी के साथ। अब ये हम सर्व कर रहे हैं अपने आप को, और उससे पहले दिया हमने अपने नन्हे मुन्ने साथी को। उन्हें भी बटर चिकन बहुत पसंद है, लेकिन बोल रहे हैं पापा बोनलेस क्यों नहीं है? मैंने बेटा ये ढाबा है, देसी स्टाइल में एंजॉय करो, विदेशी स्टाइल भूल जाओ। हरी मिर्च खाओ, दाल मखनी खाओ, तंदूरी रोटी लो साथ में। तो दोस्तों हम भी तंदूरी रोटी के साथ चिकन मक्खन वाला आपको खाकर बताते हैं इसका स्वाद। क्या बात है giani da dhaba, मज़ा ही आ गया बटर चिकन खाकर। कोयले का फ्लेवर जो आता है ना बटर चिकन में, क्योंकि ये चिकन तंदूर से निकलकर सीधा जाता है ग्रेवी में। इतनी सारी चीज़ें दी हैं साथ में, प्याज, अचार वगैरह वगैरह, लेकिन किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि बाकी की चीज़ें ही इतनी स्वादिष्ट हैं। तो लंच का तो बहुत आ रहा है मज़ा। और ये देखिए लता जी ने भी मंगा लिया paneer tikka। देखा कि हमने chicken tikka खाया है तो लाजमी है कि मुंह में पानी तो आएगा ही। तो इन्होंने भी मंगा लिया paneer tikka, कोयले के तंदूर से निकला हुआ सॉफ्ट सॉफ्ट नरम नरम पनीर, तंदूरी रोटी और आएगी हरी चटनी। अब ये जब कोई कॉम्बिनेशन खा लेना तो बस तृप्त हो जाता है। तो रोटी के साथ लगाया पनीर, नरम नरम डुबोया उसे हरी चटनी के अंदर, और ये जब निवाला मुंह में गया तो बस मज़ा ही मज़ा, क्या बात है। तो भैया हमें तो लंच का बहुत मज़ा आ गया। जी हाँ जी हाँ लता जी, जानते हैं आपका पेट भर गया, लेकिन आप अपने आप को रोक नहीं पाई। कोई बात नहीं, मज़ा लीजिए, छुट्टी पर हैं, पनीर खाइए, तंदूरी खाइए, जो मर्जी में आए वो खाइए। अब एक और डिश जो हाईली रिकमेंडेड है यहाँ पर, तो वो भी हमने मंगा ली, चिकन काली मिर्च। जी हाँ, ये डिश भी अकॉर्डिंग टू लोकल जो यहाँ पर रहते हैं, जो यहाँ पर काम करते हैं, उन्होंने बताया कि आप ये डिश खाकर ज़रूर देखिए। तो हमने भी मंगा ली चिकन काली मिर्च, और जैसा नाम वैसा ही काम, काली मिर्च का डोमिनेंट फ्लेवर मुंह में जाता ही बस झन हो जाता है। मसालेदार काली मिर्च चिकन, मज़ा आ गया। तो खाने का हम तो ले रहे हैं मज़ा, और बाकी सारे लोग भी ले रहे हैं मज़ा। आप भी इस व्लॉग का ले लीजिए मज़ा। तो देखिए ये था giani da dhaba और इसका खाना। खाना हमने खा लिया, दाल हुई सफा चट, जी हाँ ख़त्म। ऐसा जब खाना ख़त्म होना मतलब खाने की जगह हिट है, वेटिंग, जी हाँ बिल का इंतज़ार, बिल आएगा और हम आगे बढ़ेंगे। तो बस दोस्तों बिल आ गया, फटाफट हमने बिल भर दिया और हमेशा की तरह एक पार्सल लेकर निकल पड़े शिमला की ओर। तो दोस्तों बने रहिए आप हमारे साथ, क्योंकि अगला व्लॉग आएगा शिमला का। तब तक क्या करना है, बस खाइए पीजिए ऐश कीजिए, और आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।